Hello everyone, the political master में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, क्लास नाइन्थ और क्लास एलेवेंथ में इस साल जिन भी स्टूडेंट्स का कंपार्टमेंट आया है या जो फेल हुए हैं, उन सभी को पाँच जुलाई तक असाइनमेंट या प्रोजेक्ट पेपर सब करके स्कूलों में जमा करना है। प्रोजेक्ट पेपर दोस्तों सबमिट करने से पहले आपको कुछ बातें जाननी बहुत ज़रूरी हैं। यदि आपने अपने प्रोजेक्ट तो चलिए जान लेते हैं कि हमें project jama krne से पहले वो कौन सी गलतियां नहीं करनी है। दोस्तों, मैंने अपने पहली वीडियो में आपको बताया था कि हमें कौन-कौन सी बातें ध्यान रखनी है प्रोजेक्ट लिखने से पहले और जमा करने से पहले। मैं एक बार फिर आपको दोहरा देता हूं दोस्तों, क्योंकि बहुत से बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि क्या सर हम किसी दूसरे से प्रोजेक्ट नहीं करवा सकते हैं या किसी और से करवा लेते हैं तो अच्छा होता, क्योंकि हमें समझ में नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, मैं आपको क्लियर कर लेता हूँ कि प्रोजेक्ट आपको खुद की हैंड राइटिंग में ही लिखना है, क्योंकि नोटिफिकेशन में साफ-साफ क्लियर है दोस्तों कि जो प्रोजेक्ट पेपर है वो आपकी खुद की हैंड राइटिंग में ही लिखा होना चाहिए, क्योंकि जो टीचर्स हैं, जो भी आपके प्रोजेक्ट्स एडवाइज़र हैं, वो प्रोजेक्ट सबसे पहले आपके पहले पेपर से मिलाएंगे कि आपके हैंड राइटिंग्स है या नहीं है। तो इस तरह से कोई अगर डाउट्स है तो अभी आप लोग क्लियर कर लें और दोबारा से प्रोजेक्ट खुद की राइटिंग में लिख लें दोस्तों, क्योंकि पाँच जुलाई को जमा करना है। अगर आपने किसी और हैंड राइटिंग से किसी और से प्रोजेक्ट करवा लिया है तो क्लियर दोस्तों। दूसरी बात जो आपको ध्यान रखना है दोस्तों वो ये है कि यदि आपको अपने प्रोजेक्ट में करने में किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत आ रही है तो नोटिफिकेशन में साफ मेंशन है कि आप अपने टीचर से प्रोजेक्ट से रिलेटेड किसी भी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। यदि आपको अपने प्रोजेक्ट में करने में कोई भी परेशानी होती है, टीचर से आप पूछ सकते हो। टीचर इसके लिए किसी प्रकार की कोई डिनाई नहीं करेगा, वो मना नहीं करेगा। आपके लिए ही टीचर हैं, तो आप जितने मर्जी, अगर बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप अपने क्लास टीचर से मैसेज के द्वारा, फ़ोन के द्वारा या स्कूल में जाकर आप पूछ सकते हैं कि सर प्रोजेक्ट कैसे करना है। क्लियर? आप प्रोजेक्ट गलत ना करें, है ना, ठीक है। अगर गलत बिल्कुल भी नहीं आ रहा है तो गलत करने की कोशिश ना करें। दोस्तों, तीसरी बात जो सबसे अधिक महत्वपूर्ण वो ये है कि आपको जो भी प्रोजेक्ट, जो भी क्वेश्चन मिले हैं उस क्वेश्चन को आप समझ कर लिखें। जी हाँ, समझ कर लिखें, सिर्फ कॉपी पेस्ट ना करें। जी हाँ, सिर्फ कॉपी पेस्ट ना करें, उसे समझ कर लिखें, क्योंकि प्रोजेक्ट से रिलेटेड आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जी हाँ, आपके जो क्लास टीचर हैं, जो भी आपको प्रोजेक्ट मिला हुआ है, जो भी असाइनमेंट मिला हुआ है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। जी हाँ, इसी के आधार पर आपको अगली कक्षा में उत्तीर्ण किया जाएगा। तो ये तीन बातें दोस्तों project jama krne से पहले आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि बहुत से बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर कैसे करें कैसे नहीं करें, तो इसलिए मैं आपको मैंने सोचा ज-, बताना ज़रूरी है, क्योंकि मैंने इससे पहले भी जो वीडियो बनाई थी उसमें पूरे पूरी तरह से क्लियर कर दिया था कि प्रोजेक्ट को कैसे लिखना है, कैसे जमा करना है। और रही बात कि किस पेज पे लिखना है, तो मैंने आपको पहले बता दिया था कि पेज जो है आपका रजिस्टर फाइल में आप लिख सकते हैं।
ठीक है दोस्तों, और किसी प्रकार की कोई भी परेशानी आए तो आप अपने क्लास टीचर से संपर्क कर सकते हैं, वो आपको ज़रूर बताएंगे। जिस भी टीचर ने आपको प्रोजेक्ट दिया है, जो जिस भी आप विषय में कंपार्टमेंट है उसे संबंधित जो भी प्रोजेक्ट आप मिले, आपको आपको मिला हुआ करने के लिए, उस क्लास टीचर से आप उससे सलाह ले सकते हैं, वो आपको ज़रूर बताएगा। ठीक है दोस्तों, आज की इस वीडियो में बहुत बस इतना ही। आई होप आपको पूरी तरह से डाउट क्लियर हो चुके होंगे। धन्यवाद। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।